स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। प्रश्न था, भारत ने Agni Missile का सर्वप्रथम परीक्षण किस वर्ष किया था? ए 1975, बी 1986, सी 1990, डी उन्नीस सौ नवासी। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी उन्नीस सौ नवासी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में भारत ने एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि वन का सफलतापूर्वक प्रक्षेपण किया। इस प्रक्षेपण को रडार, टेलीमेट्री और इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सिस्टम सहित कई ट्रैकिंग सिस्टम द्वारा प्राप्त डेटा का उपयोग करके पूरा किया गया। गौरतलब है कि पिछले साल भारत ने ओडिशा के तट से नई पीढ़ी की बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि प्राइम का सफलतापूर्वक परीक्षण किया था। अग्नि वन कम दूरी की सटीकता के साथ लक्ष्यों को भेदने में सक्षम बैलिस्टिक मिसाइल है। बता दें कि Agni Missile का उन्नीस सौ नवासी में पहली बार परीक्षण किया गया था। इसे integrated guided missile development programme यानी आईजीएमडीपी के तहत विकसित किया गया था। यह 700 से 1200 किलोमीटर की क्षमता वाली मिसाइल है। यह 1000 किलोग्राम तक पेलोड ले जाने में सक्षम है। भारत ने अग्नि श्रृंखला की मिसाइलों के विभिन्न रूपों को विकसित किया है। तो चलिए शुरुआत करते हैं एपिसोड की पहले प्रश्न के साथ। Infinity Forum 2.0 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह वित्तीय सेवाओं के लिए एक वैश्विक विचार नेतृत्व मंच है। दो, इस फोरम के पहले संस्करण का आयोजन वर्ष 2020 में किया गया था। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सत्य है या सत्य है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। चले देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वित्तीय प्रौद्योगिकी कार्यक्रम Infinity Forum 2.0 flagship financial technology event Infinity Forum 2.0 के दूसरे संस्करण को संबोधित करेंगे। इस कार्यक्रम की मेजबानी केंद्र सरकार के तत्वाधान में अंतर्राष्ट्रीय वित्त सेवा केंद्र प्राधिकरण यानी आईएफएससीए और गिफ्ट सिटी द्वारा की जा रही है। इसकी theme GIFT IFSC nerve centre for new age global financial service है। चलिए अब जानते हैं क्या है Infinity Forum 2.0। यह वित्तीय सेवाओं के लिए एक वैश्विक विचार नेतृत्व मंच है। यह एक ऐसा मंच है जहां दुनिया भर से नवीन विचारों, गंभीर समस्याओं, नवीन प्रौद्योगिकियों की खोज, चर्चा और समाधान किया जाता है।
इस मंच पर भारत और दुनिया भर के वित्तीय क्षेत्र के विशेषज्ञों द्वारा व्यवहारिक चर्चाएं की जाती हैं। बता दें कि इस फोरम के पहले संस्करण का आयोजन वर्ष 2021 में किया गया था। अगला प्रश्न है, हाल ही में खबरों में रहा Impatiens Karuppusamy क्या है? ए पौधे की एक नई प्रजाति, बी सैलामेंडर की नई प्रजाति, सी गेको की नई प्रजाति या डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए पौधे की एक नई प्रजाति। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में शोधकर्ताओं ने कलक्कड़ मुंडुनथुराई टाइगर रिजर्व तिरुनेलवेली में जीनस इम्पेतियंस में एक नए पौधे की प्रजाति की खोज की है। बता दें कि यह पौधा केवल दक्षिणी पश्चिमी घाट के अगस्त्यमलाई क्षेत्र में पाया जाता है। चलिए अब जानते हैं इम्पेतियंस के बारे में। यह पौधा इसके पिगेरस समूह तना रहित समूह से संबंधित है। यह पौधा केवल मानसून के मौसम में कुछ हफ्तों के लिए ही देखा जाता है। इम्पेतियंस फूलों के पौधे की 1000 से अधिक प्रजातियों की एक प्रजाति है। इसका वितरण उष्णकटिबंधीय अफ्रीका, मेडागास्कर, भारत, श्रीलंका और चीन में व्यापक रूप से पाया जाता है। अगला प्रश्न है, Suchitva Thiram परियोजना का संबंध निम्नलिखित में से किस स्थान से है? A Mumbai, B Visakhapatnam, C Kozhikode, D Chennai. इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी कोझिकोड। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में केरल के कोझिकोड जिला प्रशासन ने Suchitva Thiram परियोजना की शुरुआत की है। इस परियोजना का उद्देश्य जिले के तटीय क्षेत्रों को प्लास्टिक और कचरे से मुक्त रखना है। बता दें कि यह परियोजना स्थानीय प्रशासन विभाग के तत्वाधान में मालिन्य मुक्त नवकेरलम कार्यक्रम के तहत कार्यान्वित की जा रही है। परियोजना के हिस्से के रूप में 9 दिसंबर को जिले के 12 तटीय स्थानीय निकायों में बड़े पैमाने पर सफाई अभियान चलाया जाएगा। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र चार्टर के अनुच्छेद निन्यानवे के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसके अनुसार महासचिव किसी भी मामले को सुरक्षा परिषद के ध्यान में ला सकते हैं जो उनकी राय में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के रखरखाव को खतरे में डाल सकता है। दो, यह महासचिव को प्राप्त एक विवेकाधीन शक्ति है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सत्य है या सत्य हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र के महासचिव ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद को संबोधित किया, जिसमें गाजा में मानवीय प्रणाली के पतन के गंभीर खतरे को रोकने में मदद करने का आग्रह किया और मानवीय युद्ध विराम की अपील की। अनुच्छेद निन्यानवे के अनुसार महासचिव किसी भी मामले को सुरक्षा परिषद के ध्यान में ला सकते हैं, जो उनकी राय में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के रखरखाव को खतरे में डाल सकता है। दरअसल इस प्रस्ताव को संयुक्त अरब अमीरात ने गुटेरस के पत्र के आधार पर यूएनएससी में पेश किया था, जिसमें गाजा में तत्काल मानवीय युद्ध विराम की मांग की गई।
इस प्रस्ताव को अपने पक्ष में कम से कम नौ वोटों की आवश्यकता होगी, जबकि यूएनएससी के पांच स्थायी सदस्यों चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, फ्रांस, यूनाइटेड किंगडम और रूस की ओर से कोई वीटो नहीं किया जा सकेगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस विधानमंडल ने भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस को पारित किया? ए ब्रिटिश संसद, बी भारतीय संसद, सी ब्रिटिश भारतीय संसद, डी केंद्रीय विधानसभा। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए ब्रिटिश संसद। चले देखते हैं इसके विश्लेषण को। 18 जुलाई 1947 को ब्रिटिश संसद द्वारा भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम पारित किया गया। इस अधिनियम द्वारा माउंटबेटन योजना को वैधानिक रूप दिया गया। इसके अंतर्गत प्रमुख बिंदु निम्नलिखित हैं। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को भारत एवं पाकिस्तान नामक दो अधिराज्य बना दिए जाएंगे और ब्रिटिश सरकार उनको सत्ता सौंप देगी। प्रत्येक अधिराज्य में गवर्नर जनरल होगा जिसकी नियुक्ति इंग्लैंड का सम्राट करेगा। नए संविधान का निर्माण होने तक दोनों राज्यों का प्रशासन भारत सरकार अधिनियम 1935 के अनुसार चलाया जाएगा। भारत सचिव का पद समाप्त करके उसके स्थान पर राष्ट्रमंडल के सचिव की नियुक्ति की जाएगी। देशी रियासतों पर ब्रिटेन की संप्रभुता का अंत कर दिया गया तथा उनको भारत या पाकिस्तान किसी भी अधिराज्य में शामिल होने की स्वतंत्रता प्रदान की गई। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक रिट न्यायालय में कार्यवाही लंबित होने की दशा में लागू की जाती है? ए परमादेश, बी उत्प्रेषण, सी प्रतिषेध, डी अधिकार परीक्षा। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी प्रतिषेध। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। प्रतिषेध का शाब्दिक अर्थ होता है रोकना। यह किसी भी न्यायिक या अर्धन्यायिक संस्था के विरुद्ध जारी हो सकता है। इसके माध्यम से न्यायालय किसी न्यायिक या अर्धन्यायिक संस्था को अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर निकलकर कार्य करने से रोकता है। प्रतिषेध के लिए अनिवार्य शर्त अवर न्यायालय, न्यायाधिकरण या अर्ध न्यायिक प्राधिकरण में केस या मामले का जारी रहना। यह रिट तब भी जारी की जा सकती है जब कार्यवाही किसी न्यायालय में लंबित हो। यह रिट कार्यवाही की किसी भी स्तर पर जारी की जा सकती है। अगला प्रश्न है, भारत में गहन संरक्षण एवं प्रबंधन हेतु पहचाने गए चार प्रवाल भित्ति क्षेत्रों में निम्नलिखित में से कौन सा शामिल नहीं है? ए मन्नार की खाड़ी, बी खंभात की खाड़ी, सी कच्छ की खाड़ी, डी अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी खंभात की खाड़ी। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। खंभात की खाड़ी भारत में गहन संरक्षण एवं प्रबंधन हेतु पहचाने गए चार प्रवाल भित्ति क्षेत्रों में शामिल नहीं है। भारत का प्रवाल भित्ति क्षेत्र दो हज़ार तीन सौ तिरासी दशमलव आठ सात वर्ग किलोमीटर है। देश में गहन संरक्षण एवं प्रबंधन के लिए चार प्रवाल भित्ति क्षेत्रों की पहचान की गई है। ये हैं मन्नार की खाड़ी, कच्छ की खाड़ी, लक्षद्वीप द्वीप समूह, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। अगला प्रश्न है, Prarthana Samaj के कार्यक्रमों में निम्नलिखित में से कौन शामिल थे?
एक, विभिन्न जातियों के बीच अंतरजातीय विवाह। दो, स्त्रियों एवं दलितों की दशा में सुधार। तीन, विधवा पुनर्विवाह। चार, रात्रि पाठशालाओं का संचालन। कूट ए केवल एक और तीन, बी केवल दो और चार, सी केवल एक, दो और चार, डी एक, दो, तीन और चार। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, एक, दो, तीन और चार। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। महाराष्ट्र में वर्ष अठारह सौ सड़सठ में Prarthana Samaj की स्थापना हुई। इसने अछूतों, दलितों व पीड़ितों की दशा सुधारने के उद्देश्य से कल्याणकारी संस्थाओं का गठन किया, जैसे विधवा आश्रम, रात्रि पाठशालाएं आदि। Prarthana Samaj ने जाति प्रथा की समाप्ति, विधवा पुनर्विवाह, नारी शिक्षा को बढ़ावा, बाल विवाह का विरोध आदि के पक्ष में प्रभावपूर्ण आवाज उठाई। Prarthana Samaj ने जाति प्रथा को दूर करने हेतु विभिन्न जातियों के बीच अंतरजातीय विवाह को प्रोत्साहन दिया। चलिए अब देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, सविनय अवज्ञा आंदोलन में महिलाओं ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। दो, कांग्रेस ने प्रथम गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया। तीन, 1935 के Government of India Act में सीमित प्रतिनिधिक शासन व्यवस्था का आश्वासन दिया गया था। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक और दो, बी केवल दो, सी केवल एक और तीन, डी केवल तीन। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही। शुक्रिया।